नमस्कार, मैं हूं सृष्टि। द वायर बुलेटिन में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। नजर डालेंगे आज की बड़ी सुर्खियों पर। असम नागरिकता विधेयक पर टिप्पणी को लेकर साहित्यकार हीरेन गोहेन पर राजद्रोह का मामला दर्ज। पूर्व सीबीआई निदेशक आलोक वर्मा ने इस्तीफा दिया, फिर से नागेश्वर राव के हाथ में सीबीआई की कमान, आलोक वर्मा द्वारा किए गए तबादले रद्द। राकेश अस्थाना के खिलाफ होगी जांच, हाईकोर्ट ने एफआईआर रद्द करने की याचिका खारिज की। मायावती और अखिलेश करेंगे संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस, कर सकते हैं गठबंधन का औपचारिक ऐलान। आलाकमान को छींक भर आ जाए तो Madhya Pradesh में भाजपा की सरकार बन जाएगी, ऐसा कहा कैलाश विजयवर्गीय ने। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। नागरिकता संशोधन विधेयक का विरोध करने पर जो साहित्यकार हैं हीरेन गोहेन और जो सामाजिक कार्यकर्ता हैं Akhil Gogoi और जो पत्रकार हैं मंजीत महंत, इन तीनों के खिलाफ राजद्रोह का मामला दर्ज कर लिया गया है। ये जो तीनों आरोपित हैं एक एनजीओ नागरिक समाज के तहत इस विधेयक के खिलाफ एक कैंपेन चला रहे थे, अभियान चला रहे थे। इस बारे में जो गुवाहाटी के पुलिस आयुक्त हैं दीपक कुमार, उन्होंने बताया कि ये जो तीनों आरोपी हैं इनके खिलाफ स्वतः संज्ञान लेते हुए राजद्रोह के साथ जो आपराधिक साजिश यानी कि धारा 120 बी और सरकार के खिलाफ युद्ध छेड़ने या फिर भड़काने से संबंधित जो धाराएं हैं यानी कि 121 और 123, इन सब के तहत जो मामले हैं वो दर्ज कर लिए गए हैं। उधर इस विवादित विधेयक को लेकर जो पूर्वोत्तर में विरोध प्रदर्शन जारी हैं और शुक्रवार को यानी कि आज भी असम बंद बुलाया गया था। वहीं असम आंदोलन के जो शहीदों के परिजन हैं उन्होंने प्रतिनिधि संगठन ने उनके जो प्रतिनिधि संगठन है उन्होंने नागरिकता संशोधन में के खिलाफ जो है वो सम्मान लौटाने का भी फैसला किया है। और जो नामी साहित्यकार हैं और गुवाहाटी विश्वविद्यालय से रिटायर्ड प्रोफेसर हैं यानी कि गोहेन, उन्होंने कहा कि उन्हें पता चला है कि उनके खिलाफ राजद्रोह का मुकदमा दर्ज किया गया है, लेकिन किस आधार पर दर्ज किया गया है ये उन्हें नहीं पता है। वहीं जो गोगोई हैं वो चर्चित आरटीआई कार्यकर्ता और कृषक मुक्ति संग्राम समिति के प्रमुख हैं और जो महंत हैं वो असम के एक अखबार के कार्यकारी संपादक रह चुके हैं। तो ये जो कृषक मुक्ति संग्राम समिति है ये सत्तर सहयोगी संगठनों के साथ मिलकर असम में विधेयक के खिलाफ जो है वो प्रदर्शन कर रही है। और गुवाहाटी पुलिस ने दिसपुर और भानागढ़, बशिष्ठ और हाथीगांव, इन सब के अंदर आने वाले जो इलाके हैं उनमें धारा 144 लगा रखी है। अगली खबर की अगर हम ओर चलें तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता वाली जो चयन समिति थी उसने आलोक वर्मा को सीबीआई के डायरेक्टर के पद से यानी कि निदेशक के पद से हटा दिया है। उन्हें गृह मंत्रालय के तहत जो एक आता है अग्निशमन विभाग, नागरिक सुरक्षा और होम गार्ड्स का निदेशक नियुक्त किया है यानी कि डीजी फायर सर्विस। बहरहाल आलोक वर्मा ने इस पद को संभालने से इनकार कर दिया है, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है।
सरकार को जो उन्होंने इस्तीफा भेजा उसके साथ उन्होंने कहा कि प्राकृतिक न्याय का गला घोट दिया गया है और निदेशक के पद से हटाने के लिए पूरी प्रक्रिया को उल्टा कर दिया गया है। उन पर जो भी आरोप लगाए गए हैं उस पर उन्हें अपना पक्ष रखने का भी मौका नहीं दिया गया। उन्होंने ये भी कहा, मैं संस्था की ईमानदारी के लिए खड़ा रहा, यदि मुझसे फिर पूछा जाए तो मैं कानून का शासन बनाए रखने के लिए दोबारा भी ऐसा करूंगा। मल्लिकार्जुन खड़गे जो हैं वो चाहते थे कि आलोक वर्मा को उनका पक्ष रखने का एक मौका दिया जाए। आलोक वर्मा के पद से हटने के बाद नागेश्वर राव ने फिर से एक बार सीबीआई की कमान संभाल रही है। उन्होंने पद पर आते ही आलोक वर्मा दिए के द्वारा जो किए गए ट्रांसफर्स के ऑर्डर्स हैं वो सभी उन्होंने रद्द कर दिए। फिलहाल नागेश्वर राव अभी सीबीआई के अंतरिम निदेशक हैं। और साथ ही में जो सीबीआई के विशेष निदेशक हैं राकेश अस्थाना, इनकी जो रिश्वत मामले में एफआईआर खारिज करने की जो याचिका थी उसे दिल्ली हाईकोर्ट ने रद्द कर दिया है। और अस्थाना पर तत्कालीन सीबीआई जो प्रमुख हैं, डायरेक्टर थे आलोक वर्मा, उन्होंने रिश्वत मामले में एक एफआईआर दर्ज किया था। अब अस्थाना को रिश्वत मामले में जांच का सामना करना पड़ेगा। अदालत ने 10 हफ्तों के भीतर, यानी कि अब समय सीमा भी तय की है, अदालत ने राकेश अस्थाना, Devendra Kumar और अन्य तीन के खिलाफ जांच पूरी करने के आदेश दिए हैं। और अदालत ने यह भी स्पष्ट किया है कि जो अस्थाना है और Devendra Kumar हैं उनके खिलाफ जांच करने के लिए किसी की भी अनुमति की जरूरत नहीं थी। अगली खबर की अगर अगर हम ओर चलें तो आने वाले जो लोकसभा चुनाव है 2019 लोकसभा चुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी सपा और बहुजन समाज पार्टी बसपा शनिवार दोपहर यानी कि कल दोपहर लखनऊ में एक संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गठबंधन को लेकर एक औपचारिक ऐलान करेंगे। और जो सपा के राष्ट्रीय सचिव हैं राजेंद्र चौधरी और बसपा के जो महासचिव हैं सतीश चंद्र मिश्रा, इन दोनों ने एक संयुक्त पत्र जारी किया और लखनऊ के ताज होटल में होने वाले प्रेस कॉन्फ्रेंस की ये जानकारी दी है। तो 80 सीटों वाले उत्तर प्रदेश में भाजपा को पटखनी देने के लिए सपा बसपा एक साथ होने जा रहे हैं। पिछले तीन जो लोकसभा सीटों के उपचुनाव में अगर आप देखें तो बसपा ने सपा के उम्मीदवारों को समर्थन दिया, जिसका नतीजा ये रहा कि तीनों सीटों पर भाजपा को हार का सामना करना पड़ा। 2019 लोकसभा चुनाव में सीटों के बंटवारे को अगर आप देखें तो बताया जा रहा है सपा बसपा के बीच इसी महीने की शुरुआत में दिल्ली में भी एक बैठक हुई थी और ये भी माना जा रहा है ये जो 80 विधानसभा सीटें हैं उनके लिए सपा बसपा के बीच सैंतीस सैंतीस सीटों का जो है उसको लेकर सहमति बनी है, 37 37 का डिवाइड हुआ है और बाकी जो छह सीटें हैं वो अन्य सहयोगी दलों के लिए रखे गए हैं। आखिरी खबर की अगर हम ओर चलें तो Madhya Pradesh की जो कमलनाथ सरकार गिराने के लिए भाजपा द्वारा विधायकों को धन का लालच दिए जाने के जो कांग्रेस के आरोप हैं, उसके बीच भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव जो हैं कैलाश विजयवर्गीय, उनका एक बहुत ही विवादित बयान आया है।
और विजयवर्गीय ने जो बयान दिया है वो मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगी। उन्होंने कहा है कि कमलनाथ सरकार भाजपा की कृपा से चल रही है और जिस दिन भाजपा की आला कमान को छींक भर आ जाएगी आ जाएगी उसी दिन Madhya Pradesh में भाजपा फिर से सत्ता में आ जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि भा, भाजपा के कार्यक्रम के दौरान उन्होंने जब वो पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित कर रहे थे उन्होंने कहा ये सरकार जो है यानी कि कमलनाथ की जो सरकार है वो कैसी सरकार है, ये सरकार तो हमारी कृपा से चल रही है, जिस दिन ऊपर के बॉस का इशारा हो जाएगा ना। और उन्होंने कहा कि हालिया विधानसभा चुनाव के दौरान जो है वो कांग्रेस के फैलाए गए भ्रम जाल के कारण जो प्रदेश में जो वोट हैं वो थोड़े इधर उधर चले गए, लेकिन हमें निराश होने की कोई आवश्यकता नहीं है और प्रदेश हमारे हाथ से चला गया, कोई बात नहीं, प्रदेश कभी भी वापस हमारे हाथ में आ जाएगा। ये एक बड़ा बयान उन्होंने दिया है। उन्होंने ये भी कहा जिस दिन दिल्ली वालों को एक केवल छींक आ जाएगी उसी दिन प्रदेश में हमारी सरकार बन जाएगी। साथ में ये भी कह गए वो कि हम पिछले पंद्रह साल से गाली देना भूल गए थे क्योंकि इस अवधि में राज्य में हमारी सरकार थी और तो अधिकारियों को केवल एक फोन करके ही हमारे काम हो जाते थे। अगर अब हम अब हम सुबह साढ़े पांच बजे उठकर गाली याद करेंगे, जो अधिकारी काम नहीं करेगा हम उसकी पूजा तो नहीं करेंगे। और उधर जो आ, इस तरह का जो बयान आया है उसके बाद जो सत्तारूढ़ कांग्रेस है उसने इस विवादित बयान पर आ, जो प्रमुख विपक्षी दल है उसे घेरने में ज्यादा देर नहीं की है। तो प्रदेश के जो कांग्रेस प्रवक्ता हैं नीलाभ शुक्ला ने कहा है कि विजयवर्गीय का ये जो बयानबाजी है उससे कुछ चीजें साफ हैं। उन्होंने ये कहा कि चुनावी हार से भारतीय जनता पार्टी तिलमिलाई हुई है और कमलनाथ सरकार को गिराने के लिए विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है और भाजपा जनादेश का खुलेआम अपमान कर रही है। बहरहाल इन सारी खबरों को आप द वायर की अंग्रेजी, हिंदी और उर्दू वेबसाइट्स पे जाके पढ़ सकते हैं। इसी के साथ मैं सृष्टि, द वायर बुलेटिन में आज इतना ही।
द वायर के और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। स्वतंत्र पत्रकारिता की आर्थिक मदद करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाएं और अपनी राशि चुनें।